ये सिद्वावा को गुफा है, ये शिवलिंग है, वो वो पूरी पहाड शिवलिंग है, आपको दर्शन करना है? आप ये वीडियो चुभू करते हैं, लास्ट वीडियो से हैं, अगर अगली वीडियो में हैं, फिर शिद्धy प्हाड चुड़ायाय लास्ट शिद्धन. सिद्धन की टॉरिया बोलते हैं इसको ठीक है और इसके उपर चड़ाई की जाएगी उपर एक मंदर है छोड़ा था मंदर देखेंगे कि उपर किसका मंदर है वैसे नीचे मैंने बता ना भूल गया मैं नीचे कबीर जी का मंदर है और ये नीचे इसमें लखावाता ये है र नीचे है वैसे दन की ट्वारि ना मंडर किसका है रहे रहने रातंगेड़ माता मंदर है ठीक है अम से काफी हूँ चाही पर अभी हम लग द्थी मदर अजहाब हम लोग किल इसीधा है हम een फो उपर दे ho será यह थे हम Coffee यह जड़ा यह वत शुम्दाए कर लोग वर तो फिन सा कि अभी थोड़े सीडियां और गिनना भूल गया वाई हम जब आरते हैं तो हम सोचाएथी कि सीडियां गिनेंगे अब नहीं आरे हम गिनेंगे एक सेकंड यह बैटा ना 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 वेगार का सम्सक्राइब यह लोग उना यह थोट रहें कि अपनलों ना कुछ आने की पेड़िया है सुरी यार यह कुट्ते भूके हैं इलनों को लग रहा है कि साइध हम कुछ आने के लिए लेक्या है इनके लिए जुता भी तो तारने पड़े हैं अब हम तो बहुत साल बाद आयार कमसम दस साल बाद यहां से बाई यह सीड़ियां खतम एक बाबाजी बैठे हैं यह उपर मंदर है अभी चलेंगे ठीक है बाई एक सफाई भी कर रहा है यहां पर राम राम बाबा आजा उपर आजा पौजारी जी बोलरहे भाई जूत यहां पर तार गांगे चला जाए आजा भी आजा भी आजाब या नहाय नहीं होगा आज है हैं अनी रहा था ले आज़ियो कर दो लिए जिए भाई मात्ता कमंदर जय मात्ता दी जय हो रतनगडवाली मात्ता क्यामासन गया तुम कभी हमासन तक नहीं गया है यहां पर बहुत सारे मंदर बने यार यह कुंड बना है अलका से शिवलंग है पहले हम सबुछते थे कि सिर्फ एक ही हाला कि मंदर तो एक ही है चोटा सा लेकिन इसके साथ ही और बी छोटे-छोटे और मंदर बने है हां यह दो को ना यह एक गुफा टाइप के यहां पर एक सेकंड यह दिख रही बाई एक सेकंड यह देखो यह ना गुफा टाइप के अ तक है यहां बहुत पता है यह तो पुस्ताइनी है यहां बसा उसको भी पता अच्छा अच्छा हाँ नयाद में कोई है नयाद जो अच्छा यहां रहते रहते खुदी आप इसके पर्चित हो जाएंगे यह सिद्वावा को गुफा है यह शिवलिंग है वह पूरी पहाड शिवलिंग माने जाते हैं आपको दर्सन करना है आप जब भी आप जाईएगा इस रोड पर आए टे वाले रोड पर हाँ वाले रोड पर से से आपको शिवलिंग दिखाई देगा और दूसरी बात आप खड़े कहां हो अब हम कोई खड़ें से शिष्ट नाग के फन पर अच्छा ते शिष्ट नाग के फन पर हम ऐसे रहता है पोंच हुआ है अच्छा पूछ वह पूछी यह परिच्छा दम तक हाहां परिच्छा यह पहुंच है सिद्धवावा का और उसके बाद लहर की माता बुद्धी माता सुरज भगवान को डंडोट परणाम करते हैं आप शिपरी बजार से देखिए करें बात बता है हमने शेशनाग शेवलिंग बुद्धी माता अब फिर इसके बाद की ब्रह्मा विश्मु महेश है ये तीनों काटे सबका कले से ऐके है आब कौन है ब्रह्मा कौन है भीस्मु ढपन और जो संकाने इसके अंदर हां महादेवं हां यह सार कि यह जार पहाड़ नहीं हरे हो हां ये जार पहाड याम्ते बिल्कुल सही हां रहा हा खड़े हो ऑघ इघ है क्ले अब अल्धでは स्य यह आप शेसनाट तब है अभी हम मतलब अभी शेसनाट पे हम लोग खड़ें यहां पर यह चानकारी किसको नहीं पता है यहां पूरे जांसी में सब आते हैं कि यह मंदर है लेकिन यह जानकारी यह पता है और पाच्वी यह महारानी लचिन वाई के चौकी है अच्छा यह य यह आप लोग चाहो ना तो वह द्यांचंद वाली पहाड़ से वहां से चड़ोगे और यहां पे शिद्ध वाली यह पहाड़ी है यहां पर आप यहां से उतर सकते हो तो यह चोटी सी जानकारी देने की कोशिश मैंने की थी कि अपनी जो सुद्ध की टौरिया है यहां की आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी और शायद आप मैंसे बहुत ही कम लोगों को यह चीज या इस बारे में जानकारी होगी कि यह शिबलिंग है यह फन है और यह यह जो सारी चीज़ बताएं यहां पर आदमी आके उपर दारुआ रूपीत ने तो यहां पर आगर आटा बाबा नौशकार जैमातदी और जैहन और एक चीज एक चीज जो में बताना भूल गया वही बाबा हैं जो अब उपर हम लोगों को बता रहे थे यह नीचे से बाल्टी से पानी बर के ला रहे हैं बाई एको दूब मरो साले मतला अपन सोच रहे है हम लोग यह लग नीचे से उपर चड़ने में हालत खराब हो रहे थी यह दो दो बीस विस के लोगी बाल्टी लेकी उपर चड़े जा रहे हैं मतला बद्द है और हलाकि यह पानी यहां पर बहुत कठन चीज यहां पर बड़ी दिक्कत होती है नो पानी मतलो चलो यार मिलते हैं बाई